Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे B.Ed first semester according to Kanpur University, जो पेपर सेकंड है आपका, जिसका नाम सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन है, शिक्षा के सामाजिक परिप्रेक्ष्य। ये पेपर आपका 14 मार्च को लगा हुआ है। आज हम लोग टॉप 20 क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। पार्ट आपका 3 रहेगा क्योंकि पार्ट 1 पार्ट 2 में हम क्वेश्चंस डिस्कस कर चुके हैं। डियर फ्रेंड, अगर आप हमारी ये सिर्फ क्वेश्चंस और मैराथन क्लास मैंने कराई है, सिर्फ इतना कर लेते हैं, जो क्वेश्चंस हम आपको कल भी देने वाले हैं, इतना करने से पूरा पेपर आपको यहीं से मिल जाएगा। क्वेश्चंस को इस तरीके से लिखा गया है। देखिए, टॉपिक आपका क्लियर होना चाहिए। आप ये समझ के ना पढ़ें क्वेश्चन हम शॉर्ट तैयार कर रहे हैं कि लॉन्ग तैयार करें। टॉपिक क्लियर हो जाए, वहीं से शॉर्ट बनता है, वहीं से लॉन्ग बन जाता है। ठीक है, तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का कलेक्शन रहेगा, और मैराथन क्लास नहीं देखिए तो उसको जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, समाजशास्त्र सामाजिक समूहों का अध्ययन है, ऐसा क्यों कहा जाता है? देखिए, समाजशास्त्र सामाजिक समूहों का अध्ययन है, क्यों क्यों सामाजिक समूहों का अध्ययन कहा जाता है? व्यक्ति समाज में अकेला नहीं रहता, अपितु अन्य व्यक्तियों के साथ रहता है। अगर अकेला व्यक्ति रहे कहीं जाकर के तो उसका जीवन ही यापन नहीं हो सकता, है ना, क्योंकि जो उसकी नीड्स हैं, जो उनको फुलफिल, फुलफिल करने के लिए उसको समाज की सहायता लेनी होगी, उसको समाज के साथ मिलकर के चलना होगा, तभी वो अपनी जरूरतों को पूरा कर सकता है। इसीलिए समाज में रहना उसकी एक क्या कह कह सकते हैं कि मजबूरी भी है। वास्तव में व्यक्ति का जीवन विभिन्न सामाजिक समूहों का सदस्य होने के कारण ही संगठित जीवन है। यहाँ पे हैरी एम जॉनसन के अनुसार कहा गया है, समाजशास्त्र सामाजिक समूहों, उनके आंतरिक स्वरूपों या संगठन के स्वरूपों, उन प्रक्रियाओं जो उस संगठन में बनाए रखती हैं या परिवर्तित करती हैं, और समूहों के बीच में पाए जाने वाले संबंधों का अध्ययन करने वाला एक विज्ञान। जो समाजशास्त्र है, सामाजिक समूह में जो व्यक्ति के, व्यक्तियों के समूह के, समाज, समाज के बीच में जो इंटरेक्शंस होती हैं, जो आंतरिक क्रियाएं होती हैं, उनका जो अध्ययन है वही क्या है, जो है समाजशास्त्र कहलाता है, है ना। और ये सामाजिक संबंधों का अध्ययन वाला विज्ञान है। जॉनसन की परिभाषा से हमें ये पता चलता है कि समाजशास्त्र सामाजिक समूहों, इनमें पाए जाने वाले संगठनों और इनसे संबंधित प्रक्रियाओं का ही एक अध्ययन है। जो भी संगठन है, जो ग्रुप्स हैं, उनका प्लस समाज के बीच अंतःक्रिया होती है, दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, एक दूसरे पर आश्रित हैं, क्योंकि संगठन, क्योंकि समूह है, संगठन है, तभी तो समाज है, और समाज है तभी संगठन है।
जब दो या दो से अधिक व्यक्ति किसी लक्ष्य या उद्देश्य को पाने के लिए एक दूसरे को प्रभावित करते हैं या आपस में इंटरेक्शन करते हैं और इसके परिणाम स्वरूप उनके मध्य सामाजिक संबंध स्थापित होते हैं। जब दो व्यक्ति किसी उद्देश्य को पाने के लिए काम करेंगे, एक दूसरे पर अपना प्रभाव डालेंगे, एक दूसरे से मिलेंगे जुलेंगे, अंतरक्रिया करेंगे, तो इसका जो रिजल्ट निकलेगा वही सामाजिक संबंध कहलाता है। तभी उन व्यक्तियों के संग्रह को समूह भी कहा जाता है। इस प्रकार समूह के तीन तत्व हो सकते हैं। पहला जो तत्व है हमारा, उसमें क्या होता है, प्रथम दो या दो से अधिक व्यक्तियों का संग्रह हो सकता है। दूसरे में उनमें प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष संबंधों का होना। तीसरा उनकी क्रियाओं का आधार सामान्य हित या उद्देश्य का होना। ठीक है, तो ये क्या था, ये स-, हमारा जो समूह होता है उसके तीन तत्व थे। आपने बहुत आसान भाषा में इस क्वेश्चन को समझ लिया। समाजशास्त्र सामाजिक समूहों का अध्ययन है, क्यों कहा जाता है वो आपने समझ लिया। अगला क्वेश्चन कहता है शैक्षिक समाजशास्त्र की विषय वस्तु क्या है। विषय वस्तु पूछ ले या शैक्षिक समाजशास्त्र का क्षेत्र पूछ ले या क्षेत्र एवं विषय वस्तु दोनों पूछ ले, आप यही आंसर लिखेंगे। देखिए, शैक्षिक समाजशास्त्र में समाज की वर्तमान आवश्यकताओं और आकांक्षाओं का अध्ययन किया जाता है और इन्हें जो समाज की वर्तमान प्रेजेंट टाइम में जो नीड्स हैं, जो सम, जो उनकी आवश्यकताएं हैं, उनका अध्ययन किया जाता है और उन, उनको पूरा करने के लिए शिक्षा की प्रक्रिया पर विचार भी किया जाता है कि आखिर समाज की आवश्यकताएं पूरी कैसे होंगी, उसके लिए शिक्षा मजबूत होनी चाहिए। जिस समाज के व्यक्ति जितने ज्यादा शिक्षित होंगे वो समाज उतनी ही अधिक प्रगति कर पाएगा। इसीलिए एजुकेशन प्रोसेस पर विचार किया जाता है। इसके लिए यह आवश्यक है कि पाठ्यचर्या में परिवर्तन किया जाए। भाई जब आप पाठ्यचर्या में परिवर्तन करेंगे, समाज की आवश्यकताओं को देखते हुए पाठ्यक्रम बनाएंगे, तो जाहिर सी बात है समाज की आवश्यकताएं अपने आप ही पूर्ण होने लग जाएंगी, क्योंकि समाज परिवर्तनशील है, समाज बदलता रहता है। अगर आप आपका पाठ्यक्रम पुराना है, समाज आगे पहुंच गया, तो दोनों में मेल नहीं बैठेगा ना, दोनों आपस में एक दूसरे के साथ कैसे जो है इंटरेक्शन कर पाएंगे। शैक्षिक समाजशास्त्र के अंतर्गत परिवर्तनशील शिक्षा का अध्ययन किया जाता है। शिक्षा के द्वारा ही समाज में परिवर्तन आता है। किसके द्वारा? शिक्षा के द्वारा ही समाज में परिवर्तन आता है और सामाजिक परिवर्तन के फलस्वरूप ही शिक्षा में भी परिवर्तन होता है। जैसा कि मैंने कहा, दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। शैक्षिक समाजशास्त्र की विषय वस्तु में निम्नलिखित बातों को सम्मिलित किया जाता है। शैक्षिक समाजशास्त्र की विषय वस्तु में कौन कौन सी बातें? नंबर एक तो समाज में शिक्षकों का इंपॉर्टेंस, उनका प्लेस, उनका स्थान और छात्रों से उनके संबंध के विषय में अध्ययन करना शैक्षिक समाजशास्त्र की विषय वस्तु के अंतर्गत आता है। विद्यालय और अन्य सामाजिक संस्थाओं के पारस्परिक संबंधों का नियोजन और इनको प्रभावित करने वाले सामाजिक तत्वों का अध्ययन किया जाता है। व्यक्ति पर सामाजिक व सांस्कृतिक वातावरण का प्रभाव पड़ता है। जनतांत्रिक भावनाओं के विकास के लिए पाठ्यक्रम का निर्माण किया जाता है। सामाजिक प्रक्रिया में प्रेस, रेडियो, टेलीविजन, सिनेमा, पुस्तकालय, अजायबघर आदि का महत्व और उपयोगिता बहुत अधिक है। तो इस प्रकार से शैक्षिक समाजशास्त्र की ये क्या है, विषय वस्तु है, या यूं कहें कि ये क्षेत्र है। बहुत आसान तरीके से आपने दूसरा क्वेश्चन भी तैयार कर लिया। तीसरा क्वेश्चन हमारा कहता है खुला विश्वविद्यालय की संकल्पना को स्पष्ट कीजिए। खुला विश्वविद्यालय क्या है, इसको आपको समझाना है। देखिए, खुले विश्वविद्यालय वे विश्वविद्यालय हैं जो किसी भी क्षेत्र के किसी भी जाति, संप्रदाय और के पुरुषों और स्त्रियों को बिना किसी भेदभाव के शिक्षा प्रदान करने की व्यवस्था करते हैं। इनका मुख्य उद्देश्य दूर दूर बैठे छात्रों को संचार के विभिन्न साधनों के माध्यम से, संचार के विभिन्न माध्यम जैसे कि आपके मोबाइल हो गए, रेडियो हो गया, टेलीविज़न हो गया इत्यादि, है ना, इंटरनेट हो गया, माध्यमों से शिक्षा प्रदान करना है। इन विश्वविद्यालयों को खुला विश्वविद्यालय कहा जाता है। बस इतनी बात अगर आप समझ लेते हैं यहाँ से यहाँ तक, तो बाकी दस, चार, छः, दस लाइनें और इसमें बढ़ा के आप लिख सकते हैं। खुला विश्वविद्यालय का मतलब क्या है, बिना किसी भेदभाव के सबको शिक्षा देना, है ना। जो दूर दूर मतलब देश के किसी भी कोने में कोई बैठा है तो उनको संचार के माध्यम से शिक्षा वहां तक पहुंचानी है, क्योंकि इसमें शिक्षण पद्धति, न्यूनतम योग्यता जैसी कोई शर्त नहीं होती। इसमें नवाचारों, नए विचारों के लिए सजगता रहती है। खुले विश्वविद्यालयों का विचार सर्वप्रथम इंग्लैंड में कार्य रूप में परिणत हुआ। भारत में दिल्ली विश्वविद्यालय ने जो पत्राचार निदेशालय स्थापित किया उसे खुले विश्वविद्यालय की ओर पहला कदम माना जाता है। तो आपने जो इसकी मेन, जो इसका मेन पॉइंट था वो आपने यहाँ से यहाँ तक समझ लिया। आगे बढ़ते हैं। कक्षा में व्याप्त विविधता के शैक्षिक उपयोग क्या है। हमारे क्लास में अलग-अलग वंश, वर्ण, लिंग, भाषा, धर्म, जाति, संप्रदाय के बच्चे आते हैं। ये तो हम मानते हैं कि ये सभी अलग-अलग जाति के हैं, अलग-अलग संप्रदाय के हैं, इनकी भाषा अलग है सबकी, मतलब कुछ बच्चों की भाषा भी अलग हो सकती है, ठीक है, भौगोलिक क्षेत्र अलग हो सकता है। हम ये मानते हैं कि विभिन्नता तो है, लेकिन उसका एक शैक्षिक उपयोग भी तो है। क्या शैक्षिक उपयोग है उसका? उसका शैक्षिक उपयोग ये है कि जो बच्चे अलग-अलग जाति से आते हैं, एक पहली बात तो यह है कि उन सब में भ्रातृत्व की भावना होती है, एक साथ बैठ करके खाना खाते हैं, एक साथ रहते हैं, है ना। जो भाषा, इससे बच्चों का जो शब्दकोश है, वोकेबलरी है, वो भी इंक्रीज हो जाती है। क्योंकि जो बच्चा हिंदी बोलता है मान लीजिए, उसमें और क्लास में इंग्लिश वाले भी बच्चे हैं, तो हिंदी वाला इंग्लिश सीख रहा है, इंग्लिश वाले का प्रभाव हिंदी वाले पर पड़ रहा है। या कोई बच्चा ऐसा है जो सिर्फ पंजाबी बोलता है, उसको हिंदी नहीं आती, हिंदी वाला भी बच्चा है तो हिंदी वाला वो पंजाबी सीख जाएगा, पंजाबी वाला हिंदी सीख जाएगा। तो इनसे उन, उनकी वोकेबलरी भी इंक्रीज होती है। और भी बहुत सारे हैं, हम इनको समझते हैं। भारत की विविधता को वंश, वर्ण, लिंग, भाषा, धर्म, जाति, संप्रदाय, समुदाय, समुदाय, सामाजिक समूह, आर्थिक स्थिति, योग्यता के स्तर, स्वास्थ्य, पेशों, भौगोलिक क्षेत्र, जलवायु और राजनीतिक झुकाव के स्तर पर देखा जा सकता है। देश में पाई जाने वाली विविधता को हम सांस्कृतिक समृद्धि के रूप में न लेकर अंतर के रूप में और इससे उत्पन्न समस्या को सीखने के लिए संसाधन न मानकर बल्कि बाधा के रूप में मानते हैं। हम ये नहीं मानते कि ये संसाधन है, हम मानते हैं कि ये बाधा है।
विद्यालय या कक्षा में विद्यमान विविधता को एक सकारात्मक के रूप में लेना चाहिए। पॉजिटिव, उसको पॉजिटिव के अकॉर्डिंग लीजिए ना, सकार उसको पॉजिटिव चीज समझिए। विद्यालय के शैक्षिक वातावरण को समृद्ध बनाने और वर्तमान शैक्षणिक वातावरण में सुधार करने के लिए महत्वपूर्ण है। ठीक है, कक्षा में व्याप्त व्याप्त जो विविधता है उसका शैक्षिक उपयोग क्या है। देखिए, भारत एक भाषाई विविधता से युक्त देश है। कक्षा में बहुभाषावाद की शक्तियों के प्रयोग मात्र से विद्यार्थियों को ही पहचान नहीं मिलती, बल्कि वो अपनी बातों को बड़ी मजबूती से कह भी पाता है। इनके माध्यम से शैक्षिक उपलब्धि, भिन्न सोच, संज्ञानात्मक लचीलेपन और सामाजिक सहिष्णुता की वृद्धि होती है, जो शिक्षा पर क्या करती है, सकारात्मक प्रभाव डालती है। एक विद्यालय जहां दो या दो से अधिक भाषाओं और बोलियों से संबंधित विद्यार्थी या शिक्षक होते हैं, तो उन दोनों के ही सहयोग से एक विस्तृत शब्दकोश, जैसा मैंने अभी कहा कि उनकी वोकेबुलरी भी इंक्रीज हो जाती है, शब्दकोश का निर्माण किया जा सकता है। कई भाषाओं के प्रयोग से विद्यार्थियों के संज्ञानात्मक विकास को सकारात्मक दिशा दी जा सकती है और वे अन्य भाषाओं और बोलियों की समृद्धता से भी परिचित हो जाते हैं। जिन संस्थाओं में महिला शिक्षिकाएं होती हैं, वे संस्था की अन्य महिला विद्यार्थियों को सकारात्मक रूप से उनकी शिक्षा को प्रभावित करती हैं और उनकी सफलता में भी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती हैं। यदि किसी समूह में विजातीय सदस्य हों तो समूह की उत्पादकता और रचनात्मकता बढ़ जाती है। छात्र हमेशा कुछ सीखते ही रहते हैं और जब वो भिन्नतापूर्ण वातावरण में सीखते हैं तो ये सीखना और भी समग्र रूप में हो जाता है। जब वो अलग-अलग भिन्नतापूर्ण वातावरण में, ऐसा वातावरण जिसमें सब अलग-अलग तरीके के बच्चे हैं, जब ऐसी जगह वो सीखते हैं तो और ज़्यादा समग्र हो जाते हैं, क्रिएटिव हो जाते हैं और ज़्यादा वो समझदार कह सकते हैं कि और ज़्यादा सीख जाते हैं, है ना। वे छात्र जो अन्य प्रजाति या नस्लीय के लोगों के साथ कक्षा में या अनौपचारिक वातावरण में पारस्परिक क्रिया करते हैं तो उनमें सक्रिय चिंतन, बौद्धिक संकल्पना, एक मोटिवेशन का उच्च स्तर एवं बौद्धिक तथा अकादमिक निपुणता में वृद्धि तुलनात्मक रूप में अधिक होती है। विभिन्न वर्गों और समूहों से जुड़े व्यक्तियों को सेमिनार इत्यादि में विचारों को रखने के लिए प्रेरित किया जा सकता है। इससे विद्यार्थी विविधता से परिचित होते हैं। तो ये आपने समझा क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन। कक्षा में जो व्याप्त विविधता है उसका शैक्षिक उपयोग क्या है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है भारत की राजनीतिक विविधता में व्याप्त राजनीतिक एकता। यानी कि हमारे भारत में राजनीतिक विविधता है। हम कह सकते हैं शुद्ध भाषा में अगर बात करें तो समाजवादी पार्टी है, पता नहीं भाजपा पार्टी है, कांग्रेस है, और भी पार्टियां हैं, है ना, तो आप है। तो ये राजनीतिक विविधता के बाद भी राजनीतिक एकता है, कैसे है इसको हम समझेंगे।
देखिए, राजनीतिक विविधता में व्याप्त राजनीतिक एकता भी है। राजनीतिक दृष्टि से भी भारतीय संस्कृति विविधता लिए हुए है और प्राचीन काल में देश की विशालता और यातायात के पर्याप्त साधनों के अभाव में, प्राचीन समय में क्या था, यातायात के पर्याप्त साधन नहीं थे। आजकल जो गाड़ियां हैं, बाइक हैं, जो भी कुछ है, ये सब साधन प्राचीन समय में नहीं थे। यह परिलक्षित भी होती रही है, किंतु मगध के अजातशत्रु मौर्य, आंध्र और गुप्त सम्राटों ने राजनीतिक परंपरा की एकता को बनाए रखा। मध्य युग में भी अकबर, मध्य युग में भी अकबर, औरंगजेब और मराठों के पेशवाओं ने भारत की राजनीतिक एकता को बांध करके रखा। उस समय भी केंद्र से सारे साम्राज्य का शासन संचालित होता था। कहाँ से? केंद्र से। आज भी स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात हमारे यहाँ प्रजातांत्रिक प्रणाली को अपनाया गया है। हमारे देश में अनेक राजनीतिक दल हैं और व्यक्तियों को अपने दृष्टिकोण के अनुसार इनका समर्थन करने की पूर्ण स्वतंत्रता है। आप जिस पार्टी को चाहें उसको सपोर्ट कर सकते हैं। कभी-कभी राजनीतिक विचारधाराओं जैसे साम्यवादी अथवा प्रतिक्रियावादी अथवा समाजवादी एवं पूंजीवादी में संघर्ष की स्थिति पैदा हो जाती है, परंतु इससे सांस्कृतिक संघर्ष की स्थिति नहीं बनती। समझे बात आपको, आपने बात समझी? यानी कि ये जो पार्टियां हैं इनको लेकर के संघर्ष की स्थिति तो पैदा हो जाती है, लेकिन इससे हमारी भारतीय संस्कृति पर कोई प्रभाव, कोई आंच नहीं आती, संघर्ष की स्थिति नहीं बनती, क्योंकि संघर्ष विचार शिविरों का नहीं, राजनीतिक नेताओं के अहम और सत्ता की भूख का है। जो संघर्ष है वो किसका है? विचार शिविरों का नहीं है, राजनीतिक जो नेता है ना उनका अहम, उनकी सत्ता की भूख का संघर्ष है। इसीलिए हमारी संस्कृति बची हुई है। अतः यह संघर्ष भी सतही तौर पर सुलझाया जा सकता है और इससे भारतीय संस्कृति की एकता खतरे में नहीं पड़ सकती है। तो आपने क्वेश्चन समझ लिया, राजनीतिक विविधता में व्याप्त राजनीतिक एकता को आपने समझा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, क्वेश्चन कहता है भारतीय संदर्भ में धर्मनिरपेक्ष राज्य की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं? भारतीय संविधान में धर्मनिरपेक्षता संबंधी कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं वो हमको बताने हैं। या फिर क्वेश्चन आपसे ऐसे भी पूछ सकता है, भारत के संदर्भ में धर्मनिरपेक्षता की आधुनिक अवधारणा को बताइए। चलिए समझते हैं इस क्वेश्चन को। देखिएगा, भारतीय संदर्भ में एक धर्मनिरपेक्ष राज्य की विशेषता देखिए। एक लौकिक एवं धर्मनिरपेक्ष राज्य की निम्न विशेषताएं होती हैं। क्या? नंबर एक तो राज्य में एक संविधान होता है जिसमें नागरिकों के मूल अधिकारों और सरकार तथा उसके अंगों के विषय में विस्तृत जानकारी दी जाती है। धर्म एवं राजनीति दोनों अलग-अलग होते हैं। धार्मिक कर्मकांडों और संस्कारों को अधिक महत्व नहीं दिया जाता धर्मनिरपेक्ष राज्य में।
क्योंकि वहाँ पे सबको अप, अपना अपना धर्म मानने की, पूजने की या जो भी कुछ है उनको अपना अधिकार होता है सबको। धार्मिक दृष्टिकोण की अपेक्षा तार्किक और वैज्ञानिक दृष्टिकोण को महत्व दिया जाता है। राज्य या सरकार का कोई धर्म नहीं होता। राज्य या सरकार किसी भी पर्टिकुलर धर्म को प्रमोट नहीं करती, किसी भी पर्टिकुलर धर्म को बढ़ावा नहीं देती। धर्म के आधार पर राज्य नागरिकों के बीच कोई भेदभाव नहीं करता और राज्य लोगों पर किसी धर्म को थोपता नहीं है अपने, यानी कि राज्य ये नहीं कहता कि आप इसी धर्म में विश्वास रखें बाकी धर्म बेकार है, ऐसा नहीं है। राज्य क्या है, राज्य ये मानता है कि सभी धर्म अपने अपने हिसाब से नागरिक मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। राज्य के समस्त नागरिकों को समान अधिकार प्राप्त होते हैं और लिंग, रंग, जाति, प्रजाति, धर्म के आधार पर उनमें कोई भेदभाव नहीं किया जाता। भारतीय संविधान में धर्मनिरपेक्षता संबंधी कुछ प्रावधान हैं, इनको समझिएगा। भारतीय संविधान में धर्म निरपेक्षता संबंधी प्रावधान निम्नलिखित हैं। नंबर एक तो संविधान की प्रस्तावना की अगर बात करें तो संविधान में सन 1976 में बयालीसवें संशोधन के अंतर्गत धर्मनिरपेक्ष शब्द को जोड़ दिया गया। भारत में संविधान में यह शब्द पहले से विद्यमान पंथ निरपेक्षता की भावना को और प्रबल बनाने के लिए जोड़ा गया था। आर्टिकल 14 की अगर बात करें तो विधि के समय समानता का अधिकार, विधि के समक्ष समानता का अधिकार, इसके अंतर्गत विभिन्न धर्मों के सभी लोगों को एक समान माना जाएगा। कहा गया है कि राज्य द्वारा भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता से या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं रखा जाएगा। धारा 15 की अगर बात करें तो धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर कोई विभेद नहीं किया जाएगा, है ना। धारा 15 2 और 3, 15 जो 2 है इसमें कहा, 15 2 एंड 3 में कहा गया है सार्वजनिक स्थानों पर आने जाने की समानता का अधिकार होगा सबको। धारा 15 2 के अंतर्गत सभी व्यक्तियों को बिना किसी भेदभाव के व्यवसायों, सार्वजनिक भोजनालयों, होटल्स और सार्वजनिक मनोरंजन के स्थानों में प्रवेश का अधिकार होगा। धारा 15 3 के अंतर्गत पूर्णतया या आंशिक राज्य निधि से पोषित या साधारण जनता के प्रयोग के लिए कुओं, तालाबों, स्नानघरों, सड़कों और सार्वजनिक स्थानों के प्रयोग का अधिकार सर्वसामान्य जनता को दिया गया है। धारा 16 की बात करें तो लोक सेवाओं में अवसरों की समानता, इसमें सभी लोग बिना किसी भेदभाव के अपनी योग्यता के आधार पर सरकारी नौकरी प्राप्त कर पाएंगे। धारा 17 अस्पृश्यता का अंत किया गया है, इसमें अस्पृश्यता यानी छुआछूत को निषिद्ध माना गया है। धारा 25 धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, इसके अंतर्गत प्रत्येक व्यक्ति को धर्म की स्वतंत्रता है, वह किसी भी धर्म में विश्वास रख सकता है। धारा 26 धार्मिक संस्थाएं स्थापित करने का अधिकार है, इसके अंतर्गत धार्मिक संस्थाओं की स्थापना करना और उनका प्रबंध करना, अपने धर्म से संबंधित कार्यों को करना, धार्मिक कार्यों के लिए चल और अचल संपत्ति प्राप्त करने के अधिकार दिए गए हैं।
धारा 27 धर्म के नाम पर कर लगाने पर प्रतिबंध है। इसके अंतर्गत भारत के किसी भी राज्य के द्वारा किसी भी नागरिक को किसी भी प्रकार का कर देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। तो इस तरीके से आपने समझा क्वेश्चन को। क्वेश्चन कह रहा था कि भारतीय संदर्भ में एक धर्मनिरपेक्ष राज्य की क्या विशेषताएं होती हैं, ठीक है। तो उसके बाद भारतीय संविधान में धर्मनिरपेक्ष संबंधी क्या प्रावधान है, हमने उनको समझा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, शिक्षा के प्रतिफल पर एक टिप्पणी लिखिए। किस पर? शिक्षा के प्रतिफल पर एक टिप्पणी लिखिए। देखिए, शिक्षा के प्रतिफल क्या है? शिक्षा के प्रतिफल का तात्पर्य उन रिजल्ट से है, उन परिणामों से है जो हमें शिक्षा प्राप्त करने के बाद प्राप्त होते हैं। हमने शिक्षा प्राप्त कर ली, उसके बाद जो हमें परिणाम प्राप्त होते हैं वो शिक्षा के प्रतिफल होते हैं। शिक्षा द्वारा हमें जो लाभ होते हैं वे मात्रात्मक भी हो सकते हैं, गुणात्मक भी हो सकते हैं, स्थायी भी हो सकते हैं, अस्थायी भी हो सकते हैं। शिक्षा के जितने भी कार्य हैं वे सभी उसके प्रतिफल के रूप में गिने जा सकते हैं। शिक्षा के प्रतिफलों को तीन प्रमुख भागों में बांटा जा सकता है। एक तो शिक्षा के ऐसे रिजल्ट्स जो हमको तुरंत मिल जाते हैं, तात्कालिक प्रतिफल जिनको कहते हैं, इमीडिएट रिटर्न्स। कुछ ऐसे प्रतिफल, कुछ ऐसे रिटर्न्स होते हैं जो हमको थोड़े समय बाद मिलते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो लंबे समय तक जो है हमें हेल्प करते हैं। देखिए, इनको एक एक को समझते हैं। जो तात्कालिक प्रतिफल होता है शिक्षा के उन परिणामों को कहते हैं जो किसी वस्तु, कार्य या क्रिया का अधिगम करते ही तत्काल लाभ भी पहुंचा देता है। यानी कि आपने कुछ अधिगम किया, कोई लर्निंग की और उसके बाद आपको तुरंत उसका प्रतिफल मिल जाए, तुरंत उसका आपको रिजल्ट मिल जाए, तो ये क्या होता है, ये आपको तात्कालिक प्रतिफल हो गया। ठीक है। अल्पकालिक प्रतिफल ऐसे परिणामों से संबंधित होते हैं जिनका प्रतिफल प्राप्त करने के लिए अधिगम कर लेने के बाद कुछ दिन, कुछ महीने या कुछ वर्ष तक प्रतीक्षा करनी पड़ती है कि हमें उसका रिजल्ट मिले। तीसरा है, तीसरे प्रकार का दीर्घकालीन प्रतिफल भौतिक लाभों की दृष्टि से तो उतना अधिक महत्वपूर्ण नहीं होता, किंतु मानवीय जीवन को पूर्णता प्रदान करने और जीवन के चरम लक्ष्य आत्मानुभूति को प्राप्त करने में इस कोटि के प्रतिफल का बहुत योगदान होता है। शिक्षा चूंकि जीवन पर्यंत चलने वाली एक प्रक्रिया है, अतः इस निवेश का प्रतिफल तात्कालिक और अल्पकालिक प्रतिफलों से मात्रा में इतना अधिक होता है कि उसे अपरिमित लाभ देने वाला भी कह सकते हैं। जैसे कि विज्ञान के क्षेत्र में न्यूटन का योगदान, विज्ञान के क्षेत्र में न्यूटन का योगदान, साहित्य के क्षेत्र में टैगोर, अभिनय के क्षेत्र में अमिताभ बच्चन आदि का योगदान दीर्घकालिक निवेश और प्रतिफल के ही उदाहरण कहलाएंगे। तो आपने शिक्षा के प्रतिफल जो था उसको समझ लिया। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है सामाजिक परिवर्तनों के कौन-कौन से सिद्धांत हैं। सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत को समझते हैं। देखिए, सामाजिक परिवर्तन के मुख्यतः तीन सिद्धांत हैं जो निम्न प्रकार हैं। कौन-कौन से? नंबर एक तो पहला है प्राविधिक सिद्धांत। सामाजिक परिवर्तन का पहला प्राविधिक सिद्धांत है।
आगबर्ण के अनुसार सभी प्रकार के सामाजिक परिवर्तन का आधार तकनीकी क्षेत्र में होने वाले विकास से है। सामाजिक परिवर्तन का आधार क्या है? तकनीकी क्षेत्र में होने वाले विकास। ये नवीन आविष्कार, नवीन सांस्कृतिक गुणों के और तत्वों की खोज है। जब समाज इन्हें अपनाने लगता है तब समाज में परिवर्तन आने लगता है। ये किससे रिलेटेड है? टेक्नोलॉजी से। दूसरा है रेखीय सिद्धांत। रेखीय यानी कि कॉम्ट, स्पेंसर और कार्ल मार्क्स ने समाज के विकास के क्रम को ऐतिहासिक बताया और एक ऐसे समाज की कल्पना की जहां परिवर्तन चक्र स्थिर होकर रह जाएगा। कॉम्टे ने सामाजिक परिवर्तन को बौद्धिक विकास का परिणाम बताते हुए बौद्धिक विकास की तीन अवस्थाएं बताई, धार्मिक अवस्था, तात्विक अवस्था और वैज्ञानिक अवस्था। तीसरा है हमारा चक्रीय सिद्धांत। इस सिद्धांत के प्रतिपादक स्पेंगलर, सोरोकिन और टॉयनबी माने जाते हैं। टॉयनबी के अनुसार समाज में परिवर्तन व्यक्ति की आंतरिक एवं आध्यात्मिक शक्ति के कारण ही आता है। सोरोकिन के अनुसार समाज की तीन श्रेणियां हैं, विचारात्मक, संवेदनात्मक और आदर्शात्मक, जिनसे समाज में परिवर्तन आता है और सामाजिक घटनाओं के तीन चरण, जन्म, परिपक्वता और उसके बाद उसका अंत, इस परिवर्तन का कारण बनते हैं। तो ये हमारे सामाजिक समाज में जो परिवर्तन होता है उसके तीन सिद्धांत हैं, हमने तीनों को समझ लिया। आगे बात करते हैं, हमारा क्वेश्चन आता है नीति निर्देशक तत्वों का क्या महत्व है। देखिए, नीति निर्देशक तत्वों का महत्व, नीति निर्देशक तत्व संवैधानिक और व्यावहारिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। इनके महत्व को निम्न प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है। नंबर एक तो ये ऐसे सिद्धांत हैं जिनके पीछे जनमत शक्ति कार्य करती है, जनमत शक्ति कार्य करती है, अतः इन्हें न्यायालय द्वारा लागू नहीं किया जा सकता। परंतु ये स्वयं में ही प्रजातंत्र का सबसे बड़ा न्यायालय है। किसका? प्रजातंत्र का सबसे बड़ा न्यायालय नीति निर्देशक तत्व। जनता के प्रति उत्तरदायी सरकार इसकी अवहेलना नहीं कर सकती है। नैतिक आदर्शों के रूप में नीति निर्देशक तत्व बहुत महत्वपूर्ण है। ये तत्व अन्य देशों की तरह ही भारत की शासनिक नीति को प्रभावित और निर्देशित भी करते हैं। संविधान निर्माता इस तथ्य से परिचित थे कि प्रजातंत्र में विभिन्न दल सत्तारूढ़ होंगे। ये तत्व विभिन्न मत रखने वाले राजनीतिक दलों को मर्यादित रखेंगे और वे एक तरफा व्यवहार करने को भी वे को रोकेंगे। इन तत्वों के माध्यम से आर्थिक और सामाजिक लोकतंत्र की स्थापना का ध्येय है। क्या ये जो तत्व है हमारे, इनका माध्य, इनके माध्यम से जो आर्थिक और सामाजिक लोकतंत्र की स्थापना करना है, अतः इन्हें भारतीय संविधान के एक महत्वपूर्ण भाग के रूप में देखा जाता है। ये भारतीय लोकतंत्र को निरंतर मजबूती प्रदान करने का काम करते हैं। सच्चे अर्थों में ये तत्व भारत की राजनीतिक सत्ता में सर्वोच्च स्थान भी रखते हैं।
तो ये हमारा क्वेश्चन था, नीति निर्देशक जो तत्व होते हैं उनका क्या इंपॉर्टेंस है, इनको हमने समझ लिया। आगे बात करेंगे, अगला क्वेश्चन है हमारा सामाजिक न्याय और शिक्षा, स्वतंत्रता और शिक्षा पर टिप्पणी लिखिए। देखिए क्वेश्चन जो है आपका ये ऐसे भी पूछ सकता है कि सामाजिक न्याय और शिक्षा पर टिप्पणी लिखिए, सिर्फ इतना भी पूछ सकता है, और स्वतंत्रता और शिक्षा पर टिप्पणी लिखिए, सिर्फ इतना भी पूछ सकता है, ठीक है। लेकिन हमने इसको एक में मिलाकर के दोनों टॉपिक क्लियर किए हैं। पहले हम समझते हैं सामाजिक न्याय और शिक्षा। सामाजिक न्याय और शिक्षा, सोशल जस्टिस एंड एजुकेशन। न्याय का अर्थ उन सभी मान्यताओं और प्रतिक्रियाओं से माना जाता है जिनके माध्यम से प्रत्येक व्यक्ति को वह सभी अधिकार और सुविधाएं दी जाती हैं जिन्हें समाज के द्वारा स्वीकृति प्रदान की जाती है। किसी भी देश की उन्नति उस देश की न्याय व्यवस्था पर आधारित होती है कि उस देश की न्यायिक व्यवस्था कैसी है। न्याय के आधार पर वहां के नागरिकों में सामाजिकता और सर्वांगीण विकास की बात संभव हो पाती है। न्यायिक व्यवस्था न केवल संविधान की रक्षा करती है, जो न्यायिक व्यवस्था है न केवल संविधान की रक्षा करती है, बल्कि वह शिक्षा संस्थाओं को समय-समय पर छात्रों के हितों के लिए कदम उठाने को भी प्रेरित करती है, जिससे सभी ठीक प्रकार से शिक्षा प्राप्त कर सकें। दूसरी बात है हमारा स्वतंत्रता और शिक्षा की बात करेंगे। हमारा संविधान प्रत्येक नागरिक को स्वतंत्रता का अधिकार देता है। संविधान के अनुच्छेद 19 के अंतर्गत प्रत्येक नागरिक को विचार करने, विचार अभिव्यक्त करने, सभा करने, भ्रमण करने, आवास की व्यवस्था करने, संपत्ति अर्जित करने और उसको उसका विक्रय करने की स्वतंत्रता दी गई है। प्रत्येक व्यक्ति को अपनी सभा करने का, कहीं भी घूमने फिरने का, अपनी रहने की व्यवस्था करने का, संपत्ति इकट्ठा करने का पूरा अधिकार है। इस प्रकार संविधान में सभी को शिक्षा प्राप्ति की भी स्वतंत्रता दी गई है। राज्य द्वारा पोषित या राज्य निधि से सहायता पाने वाली किसी शिक्षा संस्था में प्रवेश से किसी भी नागरिक को केवल धर्म, मूलवंश, जाति, भाषा या इनमें से किसी एक के आधार पर शिक्षा से वंचित नहीं किया जाएगा। तो ये हमने स्वतंत्रता और शिक्षा को भी समझ लिया। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की। 10 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट होते हैं। क्वेश्चन है हमारा, जनतंत्र के आधारभूत सिद्धांत कौन-कौन से हैं। देखिए जनतंत्र के मूल सिद्धांत इस प्रकार हैं। नंबर एक तो समानता का सिद्धांत। समझिए, जनतंत्र में सभी व्यक्ति समान होते हैं, कोई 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 विशेष नहीं होता, ना कोई छोटा है, ना कोई पिछड़ा है, ना कोई बड़ा है, ना कोई अमीर है, ना कोई गरीब है, ना कोई ऊंची जात से है, ना कोई नीची जात से है, किसी भी आधार पर कोई भेदभाव नहीं होता। जनतंत्र में सभी के लिए एक ही कानून, राजकीय सेवाएं, शिक्षा एवं स्वास्थ्य आदि की सेवाएं भी सबके लिए एक समान होती हैं। आगे बढ़ते हैं, स्वतंत्रता का सिद्धांत। सभी व्यक्ति को हर तरीके की स्वतंत्र स्वतंत्रता भी दी गई है। स्वतंत्रता मनुष्य का जन्म सिद्ध अधिकार है, अतः मनुष्य को विचार करने, अपने विचार रखने, अभिव्यक्त करने की स्वतंत्रता होती है।
सभी व्यक्तियों को अपनी रुचि और इच्छाओं के अनुसार जीवन व्यतीत करने की और किसी भी धर्म को अपनाने की पूरी स्वतंत्रता है। राज्य किसी पर कोई थोपता नहीं है कि आप इसी धर्म को माने, इस तरीके से रहें, वहां ना रहें, ऐसे जीवन ना जिए, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। सबको छूट होती है, परंतु स्वतंत्रता पर नियंत्रण भी परम आवश्यक है, अन्यथा ये भी जो स्वतंत्रता होती है वो सही गलत डायरेक्शन में जा सकती है, इस, इसका भी ये भी भयानक रूप ले सकती है। बहुत सारी चीजें हैं। बंधुत्व का सिद्धांत, स्वतंत्रता और समानता में व्यक्ति को एक दूसरे का भाई ही मानना चाहिए। प्रत्येक धर्म, जाति, लिंग आदि के व्यक्तियों में आपस में प्रेम और भाईचारा बहुत आवश्यक है। समाजवाद का सिद्धांत, जनतंत्र समाजवादी विचारधारा से प्रेरित है। समाज के प्रत्येक व्यक्ति को समाज के प्रति अपने उत्तरदायित्व को समझना चाहिए। संविधान में आदर्श समाजवाद की धारणा प्रस्तुत की गई है। न्याय का सिद्धांत, जनतंत्र में न्याय के लिए निष्पक्षता एवं समानता की व्यवस्था है। प्रत्येक विवाद को का निपटारा न्यायालय के माध्यमों से पूर्ण विश्वसनीय एवं सर्वमान्य तरीके से होता है। धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्षता का सिद्धांत, जनतंत्र राज्य अक्सर धर्मनिरपेक्ष भी होते हैं, क्योंकि जनता केवल एक ही धर्म को मानने वाली नहीं है, सभी का अपना अपना धर्म है। जनता अनेक धर्मों एवं संस्कृतियों से संबंधित होती है। संविधान में किसी भी धर्म को राष्ट्र धर्म स्वीकार नहीं किया गया है। राष्ट्र के लिए प्रत्येक धर्म एक समान है, कोई भी धर्म ना तो श्रेष्ठ है और ना ही किसी से निम्न है। यानी कि केंद्र के लिए, हमारी सरकार के लिए, हमारे संविधान के लिए सारे धर्म एक समान हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, अनुसूचित जनजातियों की शिक्षा के लिए क्या प्रयास किए गए? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अनुसूचित जनजातियों की शिक्षा के लिए क्या प्रयास किए गए वो हमको बताने हैं। शिक्षा नीति 1986 में अनुसूचित जनजातियों की शिक्षा के लिए निम्नलिखित सिफारिशें की गई थी। कौन कौन सी? नंबर एक तो आदिवासी इलाकों में प्राथमिक विद्यालय खोलने पर प्राथमिकता दी जाए। अनुसूचित जनजातियों के लिए उनके रहन सहन के तौर तरीकों और उनकी आवश्यकताओं को ध्यान में रख करके उनके लिए शिक्षा की कार्य योजना बनाई जाए। शिक्षित एवं प्रतिभाशाली अनुसूचित जनजाति के नवयुवकों को विशेष प्रशिक्षण देकर के अपने क्षेत्र में शिक्षा देने का कार्य भी सौंपा जाए। आगे बढ़ेंगे, आदिवासी क्षेत्रों में अनौपचारिक तथा प्रौढ़ शिक्षा केंद्र खोले जाएं। इनके लिए विशेष उपचारात्मक पाठ्य पाठ्यचार्यों और अन्य कार्यक्रमों की व्यवस्था की जाए। आदिवासी के नवयुवकों की प्रतिभा का पता लगा करके उनकी प्रतिभाओं को तलाशने के लिए विशेष प्रयास भी किए जाने चाहिए। ये अनुसूचित जनजातियों की शिक्षा के लिए जो प्रयास किए गए उनको हमने समझा। अगला क्वेश्चन हमारा है, संविधान में अवसरों की समानता के लिए कौन से संविधान प्रावधानों का उल्लेख किया गया है वो हमको बताने हैं। देखिएगा, अवसरों की समानता के लिए संवैधानिक प्रावधान कौन-कौन से हैं। नंबर एक तो धारा अट्ठाईस एक, इसमें क्या सभी अवसरों की समानता के लिए क्या संवैधानिक प्रावधान धारा अट्ठाईस एक में कहा गया है, राज्य द्वारा, राज्य निधि द्वारा व्यवस्थित संचालित किसी भी शैक्षिक संस्थान में कोई धार्मिक निर्देश नहीं दिया जाएगा। धारा अट्ठाईस दो, यदि संस्था किसी ऐसे ट्रस्ट द्वारा संचालित हो जिसके प्रावधानों के अनुसार धार्मिक शिक्षा देने की बाध्यता हो और वह राज्य द्वारा संचालित की जाती हो, उसको राज्य जो है संचालन उसका करता हो, तो ऐसी संस्था को धारा अट्ठाईस एक के प्रावधानों की अनिवार्यता से मुक्त कर दिया जाएगा। धारा अट्ठाईस तीन, व्यक्ति की स्वीकृति के बिना जबरदस्ती धार्मिक शिक्षा देने पर पाबंदी लग जाती है। हम उसको बिना स्वीकृति के उसको जबरदस्ती धार्मिक शिक्षा नहीं दे सकते। धारा उनतीस एक, भारत के राज्य, क्षेत्र अथवा उसके किसी भाग के निवासियों के किसी विभाग को अपनी विशेष भाषा, लिपि या संस्कृति बनाए रखने का अधिकार होगा। धारा उनतीस दो, राज्य द्वारा पोषित या राज्य निधि से सहायता प्राप्त करने वाली किसी संस्था में किसी नागरिक को धर्म, प्रजाति, जाति, भाषा या उनमें किसी एक के आधार पर प्रवेश देने से नहीं रोका जाएगा। धारा तीस में कहा गया है, धर्म या भाषा पर आधारित सभी अल्पसंख्यक वर्गों को अपनी रुचि की शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन का भी अधिकार होगा। धारा 350 ए में क्या कहा गया है, मातृभाषा को प्राथमिक शिक्षा सुविधाएं उपलब्ध कराने का दायित्व राज्य और स्थानीय प्रशासन का होगा। धारा 14, विधि के समक्ष समता, इसका अर्थ यह है कि राज्य सभी व्यक्तियों के लिए एक समान कानून बनाएगा और उन पर एक समान लागू भी करेगा उनको। धारा पंद्रह एक, राज्य नागरिकों में लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। ये धारा स्त्री शिक्षा से संबंधित है। धारा पंद्रह तीन, स्त्रियों और बच्चों के लिए विशेष व्यवस्था करने में धारा 50 के प्रावधान भी आड़े नहीं आएंगे। तो ये हमारे अवसरों की समानता के लिए जो संवैधानिक प्रावधान है उनको हमने समझ लिया। आप इसमें से अगर भूल जाएं तो चार पांच भी लिख करके काम चला सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, नई शिक्षा नीति 2020। नई शिक्षा नीति 2020 में शिक्षा में सार्वभौमिकरण के संदर्भ में क्या-क्या अनुशंसाएं की गई हैं, विस्तार से वर्णन कीजिए। चलिए समझते हैं। नई शिक्षा नीति की अनुशंसाएं इस प्रकार हैं। देखिए, पहला पॉइंट है हमारा, देखिए वर्ष 2017-18 में एनएसएसओ के पचहत्तरवें राउंड हाउस होल्ड सर्वे के अनुसार 6 से 17 वर्ष के बीच की उम्र के विद्यालय न जाने वाले जो बच्चे थे उनकी संख्या 3.22 करोड़ है। इन बच्चों को यथासंभव पुनः शिक्षा प्रणाली में शीघ्र वापस लाना ही सर्वोच्च प्राथमिकता होनी चाहिए। ये नई शिक्षा नीति की जो है अनुशंसा कह सकते हैं।
है, मतलब कह क्या सकते हैं, अनुशंसा है। स्कूलों में सभी बच्चों की सहभागिता सुनिश्चित करने के लिए ध्यानपूर्वक सभी विद्यार्थियों की ट्रैकिंग करनी होगी, ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि वे स्कूल में दाखिला लेने के उपरांत उपस्थित हो रहे हैं, और अगर वो उपस्थित नहीं हो रहे हैं तो उन्हें मुख्य तो उन्हें पुनः मुख्य धारा से जोड़ने के लिए पर्याप्त सुविधाएं भी दी जानी चाहिए। छात्रों की भागीदारी सुनिश्चित करने के साथ ही उन्हें कक्षा से जोड़े रखना भी एक महत्वपूर्ण काम होगा, ताकि छात्र, विशेष रूप से लड़कियां और सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित समूह के जो विद्यार्थी हैं, ठीक है, ताकि छात्र और उनके माता-पिता स्कूल में भागीदारी के प्रति अपना इंटरेस्ट बनाए रखें। सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित समूहों एस ई डी जी पर विशेष जोर देते हुए सभी छात्रों के लिए स्कूली शिक्षा के दायरे का दायरे को व्यापक बनाना होगा, तभी शिक्षा के सार्वभौमिकरण को सुनिश्चित किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, सरकारी और गैर सरकारी दोनों ही प्रकार की संस्थाओं के लिए ये आवश्यक है, चाहे सरकारी हो, गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो, ठीक है, सबके लिए आवश्यक है कि वे संस्कृति, भूगोल और सामाजिक संरचना के आधार पर स्थायी विविधताओं को प्रोत्साहित करें और स्कूलों के निर्माण संबंधी नियमों को हल्का बता करके इनका फोकस इनपुट पर कम और वांछित सीखने के परिणामों से संबंधित आउटपुट क्षमता पर अधिक ध्यान केंद्रित करें। ये हमारी नई शिक्षा नीति 2020 में शिक्षा के सार्वभौमिकरण के संदर्भ में अनुशंसाएं की गई हैं। क्वेश्चन और भी घुमा के पूछ सकता है, लैंग्वेज टफ हो सकती है, लेकिन आप उसको समझिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, शिक्षा का अधिकार आरटीई को समझाइए। आरटीई एक्ट को हमें समझाना है 2009 को, ठीक है। शिक्षा का अधिकार आरटीई को समझाइए, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 की बात करेंगे, right to education of act. देखिए बहुत ही गजब क्वेश्चंस निकाले गए हैं ताकि मतलब कहीं से भी क्वेश्चन पूछ ले आपसे छूटे ना, क्योंकि मैराथन भी पूरी करा दिया, सारा टॉपिक आपके लिए करा दिए हैं। कोशिश करूंगा कि एक दिन आपके पास बचा है, उस एक दिन में मैं आपको 40 से 60 क्वेश्चंस और करा दूं, 20-20 क्वेश्चंस का कलेक्शन करके, ठीक है। कोशिश यही है, क्योंकि 10, 15, 20 क्वेश्चंस तैयार करने में भी कम से कम 10-12 घंटे का टाइम जाता है। विश्व में सर्वाधिक निरक्षर भारत में रहते हैं। विश्व में सबसे अधिक जो अनपढ़ हैं, निरक्षर कहाँ रहते हैं? भारत में। इस अभिशाप से देश को मुक्ति दिलाने के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा पाने का अधिकार अंततः 1 अप्रैल 2010 को प्रतिस्थापित किया गया, ठीक है। अंतः नहीं अतः, अतः सन 2002 में संविधान के 86वें संशोधन द्वारा शिक्षा पाने के अधिकार को मौलिक अधिकारों में शामिल करने के लिए सन 2009 में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा पाने का अधिकार अधिनियम 2009 पारित किया गया। इस प्रकार अब भारत में 6 से 14 वर्ष की आयु वर्ग के सभी बच्चे विधिक तौर पर निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा पाने के हकदार हैं।
शिक्षा का अधिकार अधिनियम, जिसमें संविधान के छियासीवें संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा 21 का जोड़कर शिक्षा को मौलिक अधिकार बना दिया गया है, जिसके द्वारा राज्य को यह कर्तव्य सौंपा गया है कि वह 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान करेगा। शिक्षा अधिकार विधेयक को संसद ने 4 अगस्त 2009 को मंजूरी प्रदान की और 1 अप्रैल 2010 से शिक्षा का अधिकार कानून भी लागू किया गया। तो इस तरीके से शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 पर टिप्पणी लिखिए, समझाइए क्या है, अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, आप आसानी से बड़े आराम से इस क्वेश्चन को लिख पाएंगे। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है सर्व शिक्षा अभियान के क्या उद्देश्य होते हैं, इनको बताना है। सर्व शिक्षा अभियान के उद्देश्यों पर प्रकाश डालिए। सर्व शिक्षा अभियान समुदाय द्वारा एक मिशन के रूप में शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार लाने के प्रावधान के माध्यम से सभी बच्चों में मानवीय क्षमताओं के उन्नयन के लिए अवसर प्रदान करने का एक प्रयास है। सर्व शिक्षा अभियान को निम्नलिखित विशिष्ट लक्ष्यों के साथ तय किया गया। क्या लक्ष्य थे? नंबर एक तो विद्यालय शिक्षा गारंटी केंद्रों, वैकल्पिक विद्यालयों या विद्यालयों में वापस अभियान द्वारा वर्ष 2003 तक सभी बच्चों को लाया जाए। 2003 तक सभी विद्यालय शिक्षा गारंटी केंद्र, वैकल्पिक विद्यालय स्कूलों को वापस कैंपस में लाना। 2007 तक सभी बच्चे 5 वर्ष तक की प्रारंभिक शिक्षा पूरी कर सके हों, पूरी कर सकें। 2010 तक सभी छात्र 8 वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा पूरी कर सकें। 2010 तक सार्वभौमिक शिक्षा के लक्ष्य को भी प्राप्त करना। ठीक है, ये सर्व शिक्षा अभियान के उद्देश्य हैं। जन शिक्षण निलयम के कार्यों को बताइए। बहुत अच्छा क्वेश्चन। जन शिक्षण निलयम हो सकता है पूछ ले आपसे, इसीलिए हमने डाल दिया। जन शिक्षण निलयम के क्या कार्य होते हैं इसको समझते हैं। देखिए, जन शिक्षण निलयम साक्षरता के प्रसार हेतु शाम की कक्षाएं लगवाना। साक्षरता का प्रसार हो, अधिक से अधिक लोग साक्षर हो पाएं, उसके लिए शाम को भी क्लासेस लगेंगी। पुस्तकालय और वाचनालय की व्यवस्था करना जिसमें अच्छे समाचार पत्र और पत्रिकाएं रखी गई हों। स्वास्थ्य तथा परिवार कल्याण, कृषि और पशु चिकित्सा संबंधी नई जानकारी, ऊर्जा संरक्षण और विकसित चूल्हा आदि विषयों पर कम अवधि वाले प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू करना जिनकी अवधि कम हो, जल्दी पूरे हो पाएं। खेल तथा साहसपूर्ण कार्यकर्ताओं का आयोजन करना, कार्यकलापों का परंपरागत लोक शैलियों पर आधारित विशेष मनोरंजक और सांस्कृतिक क्रियाकलापों कार्यकलापों को आयोजित करना, विभिन्न विकास कार्यक्रमों की सूचना उपलब्ध कराने की व्यवस्था करना, ये जन शिक्षण निलयम के कार्य हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 18 होगा। आपसे कहना चाहेंगे हम अगर यहाँ तक आप आ गए हैं लास्ट तक 20 क्वेश्चन देखने के बाद भी अगर आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब या कमेंट नहीं करते हैं तो थोड़ा सा ठेस पहुंचता है। प्लीज़ लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा। मध्याह्न भोजन कार्यक्रम की योजना का क्या औचित्य है? मध्याह्न भोजन योजना का क्या औचित्य है, क्या उद्देश्य है, क्या महत्व है, उन सब में ये चल जाएगा, आप लिख सकते हैं। देखिए नंबर एक तो कक्षा में भूख का निवारण करना। शिक्षण कक्ष की भूख को दूर करने के लिए मध्याह्न भोजन योजना उन परिवारों के बच्चों की सहायता करती है जो भोजन का डिब्बा नहीं जुटा पाते हैं, टिफिन नहीं ला पाते हैं, स्कूल से दूरी रह दूरी पर रहते हैं। स्कूल सहभागिता का संवर्धन करना। मध्याह्न भोजन योजना न केवल रजिस्टर में और अधिक बच्चों को नामांकित करने के संदर्भ में, बल्कि दैनिक आधार पर छात्रों की नियमित उपस्थिति के संदर्भ में स्कूल सहभागिता पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालती है। बच्चों के स्वास्थ्य विकास को सुगम बनाना। मध्याह्न भोजन योजना बच्चों के अनुपूरक पोषण के एक नियमित स्रोत का कार्य भी कर सकती है और उनके स्वास्थ्य के विकास को सुगम बना सकती है, बनाती है। आंतरिक शैक्षिक मूल्य। एक सुव्यवस्थित मध्याह्न भोजन का उपयोग बच्चों को विभिन्न अच्छी आदतें सिखाने, जैसे भोजन से पूर्व और उसके पश्चात अपने हाथ धोना और उन्हें अच्छे स्वच्छ जल, अच्छे स्वास्थ्य, अन्य संबद्ध मामलों के महत्व के बारे में शिक्षित करने के लिए किया जा सकता है। सामाजिक समानता, समानता को प्रोत्साहित करना। मध्याह्न भोजन समतावादी मूल्यों का प्रसार करने में सहायता प्रदान करता है, क्योंकि विभिन्न सामाजिक पृष्ठभूमि के बच्चे इकट्ठे बैठना सीखते हैं और साझा भोजन करते हैं, भोजन भी साझा करते हैं एक दूसरे के साथ। मध्याह्न भोजन योजना विशेष रूप से स्कूल के बच्चों के बीच जाति और वर्ग की बाधाओं को तोड़ने में भी सहायता कर सकती है। तो ये हमने समझा कि हमारी जो मध्याह्न भोजन योजना है उसका क्या औचित्य है, क्या उसका उद्देश्य है, क्या महत्व है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कस्तूरबा गांधी बालिका योजना के उद्देश्यों पर प्रकाश डालिए। कस्तूरबा गांधी बालिका योजना के उद्देश्य क्या हैं? उद्देश्य इसके क्या हैं? नंबर एक तो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय का मुख्य उद्देश्य है विषम परिस्थितियों में जीवन यापन करने वाली अभिवंचित वर्ग की बालिकाओं के लिए आवासीय विद्यालय के माध्यम से गुणवत्ता युक्त प्रारंभिक शिक्षा उपलब्ध कराना। बात समझ गए आप? जो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय है इसका उद्देश्य यह है, ऐसे बच्चे जो पढ़ लिख नहीं सकते, विषम परिस्थितियों में, क्रिटिकल सिचुएशन में अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं, शिक्षा से वंचित हैं, उनको आवासीय विद्यालय के माध्यम से, यानी उनके लिए विद्यालय में ही हॉस्टल की सुविधा करके बालक बालिकाएं आएँ, बालिकाएं, बालिकाओं के लिए बालिकाएं आएँ, स्कूल में रहें, वहीं शिक्षा ग्रहण करें, वहीं खाएं पिएं, उचित गुणवत्तापूर्ण शिक्षा भी उनको मिल पाए।
माता-पिता और अभिभावकों को, पेरेंट्स को उत्प्रेरित करना, जिससे बालिकाओं को कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय में भेजा जा सके। मुख्य रूप से ऐसी बालिकाओं पर ध्यान देना जो विद्यालय से बाहर हैं और जिनकी उम्र 10 वर्ष से भी ऊपर है। विशेषकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमने वाली जाति समुदायों की बालिकाओं पर विशेष ध्यान केंद्रित किया जाए। 75% अनुसूचित जाति, जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग तथा अल्पसंख्यक समुदाय को कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय में प्राथमिकता के आधार पर नामांकन करना भी इसका क्या है, उद्देश्य है। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन कहता है आश्रम पद्धति विद्यालय की स्थापना किस उद्देश्य को लेकर के हुई है? आश्रम पद्धति विद्यालय की स्थापना का क्या उद्देश्य है, समझते हैं। आश्रम पद्धति विद्यालय मुख्यतः जनजातीय उपयोजना क्षेत्रों में स्थापित किए जाने वाले विद्यालय हैं, जिनका उद्देश्य अनुसूचित जाति, जनजाति सहित आदिम जनजाति समूह को आवासीय विद्यालय उपलब्ध करा करके अनुसूचित जनजाति छात्रों में साक्षरता की दर को बढ़ाना है, जिससे उन्हें देश की अन्य आबादियों के बराबर में लाया जा सके। इस योजना उन्नीस सौ, यह योजना 1990-91 से संचालित की जा रही है और वित्त वर्ष 2008-9 से में संशोधित की गई है। इस प्रकार इन विद्यालयों को गरीब और वंचित वर्ग के प्रतिभाशाली छात्रों को उच्च कोटि की शिक्षा मुफ्त देने के लिए समाज कल्याण विभाग द्वारा नवोदय विद्यालय की तर्ज पर संचालित किया जाएगा और इन्हें central board of secondary education यानी कि सीबीएसई से भी सी रिलेटेड किया जाएगा, यानी संबद्ध किया जाएगा। तो प्यारे दोस्तों, ये 20 क्वेश्चंस हमारे थे, ठीक है। और कैसे रहे क्वेश्चंस, कैसी रही क्लास, कमेंट करके जरूर बताइएगा। आपके कमेंट का दिल से स्वागत है। जो हमने मैराथन क्लास कराई है सेकंड पेपर की, जरूर देख लीजिएगा। पूरा पेपर आपको यहीं से मिलने वाला है। इसके और हम 40 से 60 क्वेश्चंस कराने की सोच रहे हैं और कराएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। Paid Notes भी प्रोवाइड कराते हैं, आप हमें यहाँ मैसेज कर सकते हैं। Please like and comment. Thank you so much.